Bad debt का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Bad debt जो है उस पैसे को कहा जाता है जो कोई उधार लेकर और देने से मना कर देता है या देता नहीं है। यानी कि मान लीजिए किसी व्यक्ति ने बैंक से दो लाख रुपए उधार लिए और वो उन्हें वापस नहीं चुका पाता है या जानबूझकर नहीं चुकाता है, तो बैंक के लिए वो Bad debt बन जाता है। यानी कि इसको हिंदी में आप डूबी हुई रकम या अशोध्य ऋण या खराब ऋण कह सकते हैं। यानी कि जो ऋण किसी को दिया और वो वापस नहीं आया या आपका पैसा डूब गया किसी को उधार देकर, तो उसको Bad debt कह सकते हैं। इसको और डिटेल से पढ़ना चाहें तो आपकी स्क्रीन पर दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। और इसके लिए कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस भी दिए गए हैं जिनको पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।